हेलो एन वेलकम बैक टू माई चैनल अन टुडेज मेन्यू चलिए आज मैं बनाने वाली हूँ शवेवरात स्पेशल सूजी की बर्फी तो इसको बनाने के लिए मैंने लिया है ये सूजी एक कप इसको बारिक बारी काटा है जैसे काजु बादाम पिस्ता रल्भूजत के वीज नारियल और इन सब जितना के चाशनी बनाता है और जतनी सूजी लिया है उससे आधा चीनी लिया है उससे थोड़ा कम चीनी लिया है पूरा आधा नहीं थोड़ा कम चीनी लिया है और चीनी की हम सबसे पहले चाशनी बनाएंगे तो उस चीनी को हम एक पैन में डालेंगे और जतनी चीनी लिया है उतना ही पानी डाल करके इ और इधर हम पैन में पैन जब गर्म हो जाए तो उसमें वन फोर्थ कप घी डालेंगे और उसमें सूजी कोब हमें भूनना है गोल्डन होने तक इससे हमें भूनना है इसको धीमी आज पर भूनना है आज तेज करने से सूजी बहुत जल जल जाती है तो इसे धीमें आज पर धीरी जरे भूनें अब देखिए यह हलका हलका पिंक होने लग गया है साथ में हम चाशनी भी देखते रहेंगे अब इसी स्टेज पर हम यह पीसा हुआ जो क्रश किया हुआ ड्राइफ्रूट का पावडर है यह हम डाल देंगे और थोड़ा सा हम बचा लेंगे अभी बताएंगे कि उसका करना क्या है अब इसको भी हम पांच मिनट साथ में भून लेंगे अब यह भूना हुआ हो गया है तो चाशनी हम इसमें डाल देंगे चाशनी बस ऐसी होनी चाहिए कि जो ड्रॉप आप गिराईए तो ठहर के गिरें अब भूनते टाइम ही चाशनी डालने के बाद हम आधी चमची इसमें डालेंगे इलाइची का पावडर और जितना ड्रा थोड़ा-थोड़ा डालेंगे थोड़ा-थोड़ा ऊपर गार्निशिंग के लिए बचा लेंगे यह नारियल कसा हुआ यह भी डालेंगे इसके अंदर जितना आप इसमें आप ड्राइफूट जादा भी डाल सकते हैं जितना आप को चाहिए अतना डालेंगे कम भी डाल सकते हैं बीना ड्राइफूट के भी बना सकते हैं तो कोई ड्राइफूट कोई ऐसे कोई जरूरी चीज नहीं है कि डाल नहीं है यह बगार को हैं बसे अब ये जो है सेट करने के लिए रेडी हो गया है तो अब ये जो ड्राइफुट का जो पावर बचक अधा ये केक टिन हैङ'll i इसको ग्रीज कर लिया है और नीचे हम इसको इस्तरह से थुँट देंगे अब इसी केक टिन में हम इसको निकालेंगे और यहां पर जल्दी जल्दी काम करना है नहीं तो यह सेट हो जाएगी फॉरण इसको जितना आपको मोटा रखना है जितना फैलाना है उस हिसाब से इसको आप फैला लीजे और इस और इसी फैलाते टाइम में हम जितना बचा हुआ गार्निशिंग के लिए रखा था जो भी चीज़ आप रखते हैं गार्निशिंग के लिए जो ड्राइफूट वो उपर से सेट करते जाएए उसको इस तरह से दबाते जाएए इस पर अब हमें इसे काटना बचा हुआ है बाकि सारा ये रेडी हो चुका है ये बहुत ही जल्दी सेट हो जाता इसको टाइम बिल्कुल नहीं लगता सेट होने में देखते देखते ही सेट हो जाएगा और सर्दी का मौसम है तो बहुत जल्दी बराबर करते जाना है यह बराबर हो गया है तो इसके हमघम कर लेते हैं इसको मैं वर्फी की तरह काटना है आपको किसी भी शेप में काट सकते हैं इसको स्क्वायर में काट लिजे जैसे भी दिल करें वैसे काटिए तो हमारी सूजी की बर्फी रेडी है तो मेरी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजेगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेर भी कर दीजेगा और अगर एक बार ट्राई जरूर कीजेगा अच्छी लगे तो कमेंट में बताईएगा कि कैसी लगी आपको मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजेगा और मेरे इंस्टरग्राम और फेस्बुक को भी फॉलो कर लिजेगा लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है मेरी एक वीडियो डेली अप्लोड होती है अभी मैं शविवरात स्पेशल सारे जो जितने भी हमारे आशविवरात में बनता है हलुआ वगयरा उसकी रेसिपी डालने वाली हूं तो उसको जरूर देखेगा और सपोर्ट कीजेगा और इस तरह से बर्फी को निकाल लेंगे थोड़ा साथ इसको चाकू से हिलाईएगा तो यह अपने आप निकल आएगी बाहर की तरफ इसको हम अब डिशाउट कर लेते हैं तो यह हमारे सूजी की बर्फी रेडी हो चुकी है बहुत ही टेस्टी वाली चल यह तो कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ थैंक्स फर वाचिंग